Hello everyone, welcome on my YouTube channel. अगर आप ए से लेकर जेड तक सभी stock की डिटेल एनालिसिस पर वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में माइंडट्री लिमिटेड कंपनी की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस कंपनी की शेयर प्राइस पैंतीस सौ ग्यारह रुपये और एक दिन में पॉइंट एट थ्री परसेंट की गिरावट देखने को मिली। पिछले पाँच दिन में छः परसेंट की गिरावट देखने को मिली। पिछले एक महीनों में तीन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले छः महीनों में तेईस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले एक साल में ऑलमोस्ट तीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, पाँच सालों में पाँच सौ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, यानी पिछले पाँच सालों में ऑलमोस्ट पाँच साढ़े पाँच गुना पैसा कर दिया। और मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो दो हज़ार परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। कंटिन्यूस तेज़ी होने के बाद कंटिन्यूस stock में गिरावट देखने को मिल रही है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? तो जैसा कि यहाँ कंपनी के बिजनेस एंड फंडामेंटल्स की बात करें तो ये जो कंपनी है इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजीज यानी आईटी सेक्टर में काम कर रही है। मार्केट कैपिटलाइजेशन सत्तावन हज़ार करोड़ का है, stock का लो छब्बीस सौ रुपये, stock का ही पाँच हज़ार रुपये, पी तीस पॉइंट छः है, बुक वैल्यू तीन सौ चवालीस रुपये और ये जो कंपनी है ऑलमोस्ट एक परसेंट का डिविडेंड भी दे रही है। आर ओ सी काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिला, इकतालीस परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी तैंतीस परसेंट है, फेस वैल्यू दस रुपये की, इंट्रिंसिक वैल्यू सोलह सौ सोलह रुपये, पी इंडस्ट्रीज़ की पी छब्बीस पॉइंट चार है, प्रमोटर होल्डिंग इकसठ परसेंट है और point zero point zero point zero four percent के स्टेक्स यहाँ पे सेल किए हैं। डेप्ट इक्विटी पॉइंट वन वन है, यानी मात्र 600 करोड़ का ही डेप्ट देखने को मिला। एफ आई एस होल्डिंग बारह परसेंट है और एफ आई एस ने पॉइंट थ्री सेवन परसेंट के स्टेक्स बाइंग किए हैं। डी I S holding ग्यारह परसेंट है, ऑलमोस्ट बारह परसेंट, और डी I S ने भी यहाँ पे अपना पॉइंट टू फोर परसेंट का स्टेक सेल किया है। यहाँ बात करें कंपनी के क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस रिजल्ट की, तो आप देख सकते हो कंपनी का जो रिजल्ट है काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिला और बढ़ते हुए देखने को मिला। चार सौ करोड़, चार सौ अड़तीस करोड़, चार सौ तिहत्तर करोड़, चार सौ बहत्तर करोड़ एंड पाँच सौ करोड़, यानी सितंबर बारह बाईस के अंदर पाँच सौ करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, यानी स्ट्रॉन्ग प्रॉफिट देखने को मिला है। ईयर ऑन ईयर बेसिस काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रॉफिट देखने को मिला और बढ़ते हुए देखने को मिला। छः सौ इकतीस, ग्यारह सौ करोड़, सोलह सौ करोड़ एंड अट्ठारह सौ करोड़ का प्रॉफिट। रिजल्ट्स की बात करें तो कंपनी के रिजल्ट्स भी यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिले और हल्का सा यहाँ पे बोरोइंग्स भी है 600 करोड़ का, यानी कंपनी के फंडामेंटल्स में कोई भी कमी नहीं है। ऑलमोस्ट कंपनी के जो फंडामेंटल्स है काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहे हैं। प्रमोटर होल्डिंग 61% ऑलमोस्ट देखने को मिली। एफ I S holding twelve percent है, D I S holding almost eleven point eight two percent, public holding fifteen percent हमें देखने को मिली है, यानी कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिली है। बीएसई पर इस stock के एनालिसिस करते हैं तो आप यहाँ देख सकते हो कंपनी ने कब डिविडेंड बोनस stock स्प्लिट किया है, तो आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पे कंपनी ने कंटिन्यूस 2007 से डिविडेंड देती आ रही है और दो बार बोनस भी दिया है 2014 में और 2016 में, एक शेयर के बदले एक शेयर, और 2016 में भी एक शेयर के बदले एक शेयर यहाँ पे बोनस दिया है और कंटिन्यूस कंपनी डिविडेंड देती आ रही है। अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर हैं तो आपको पेशेंस रखना चाहिए और लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड रखना चाहिए, क्योंकि इससे पहले भी हमें गिरावट देखने को मिली थी 2016 में सात सौ रुपये का stock हमें तीन सौ चार सौ रुपये तक देखने को मिला था। अगेन यहाँ पे 2018 में गिरावट देखने को मिली, एक हज़ार रुपये का stock हमें छः सौ रुपये तक देखने को मिला और अभी भी इस stock में गिरावट देखने को मिल रही है। बट पेशेंस रखोगे तो आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न्स भी मिलेगा। Thank you दोस्तों।